देवी जीवदानी जिन्हें जीवधानी भी कहा जाता है भक्तों को जीवन के अपार सुक सम्रिद्धी का आशिरवाद देने वाली देवी है ऐसा माना जाता है कि वो माहुरगड नांदेड की देवी रेणुका का अवतार है ये प्राचिन मंदिर जीवदानी पहाडी परस्तित है जो विरार में साथपुड़ा परवत शंकला का हिस्सा है ऐसा माना जाता है कि सत्रावी शताबदी में इस पहाडी पर एक किला अस्तित्व में था जिसे जीवदानी के नाम से बुलाया जाता था मंदिर के शिकर पर हमेशा भगवा जंडा लहरता दिखाई देता है मंदिर की उचाई से पहाडी का सम्रिद्ध हर्याली वाला सुन्दर द्रिश्य दिखाई देता है मंगलवार और गुरुवार को मंदिर जाना लाभकारक माना जाता है पौरानिक कथा के अनुसार अपने वनवास कालावधी में पांडवों ने इस पवित्र मंदिर के शेत्र की यात्रा की थी और वैतर्णा नदी पर उन्होंने विश्राम किया था इस थान की शांती के प्रती पांडवों में स्ने निर्मान हुआ इसलिए उन्होंने शिर्गाउं के समिप पहाडी की गुफा में देवी एकविरा का प्रती रूप स्थापन कर उनकी पूजा की उन्होंने इस देवी को भगवती जीवदानी का नाम दिया और यहां यात्रा करने वाले साधों के लिए गुफाओं का एक समुह भी बनाया जिसे आज पांडव डोंगरी कहा जाता है इस मंदिर में देवी एक गुफा में रहती है और लोगप्रिय मान्यता के अनुसार निस संतान महिला अगर देवी की सच्चे मन से पूजा करती है तो देवी उसे संतान सुख का आशिरवात देती है देवी रेणुका जैसी ही माता जीवदानी को प्रसाद में तांबुल चड़ाया जाता है माता जीवदानी की अपार शक्तियों पर विश्वास रखने वाले सैकडों तीर थियात्री इस मंदिर की यात्रा करते हैं भक्तों का मानना है कि उचित अनुस्ठान कर देवी को प्रसन किया जाए तब वह अपने भक्तों की इच्छाओं को पूरा करती है